हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 4th semester का इंग्लिश का question paper जो अभी june 2022 में हुआ है। इसमें देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और किस-किस तरह से पूछे गए हैं, वो सारा हम आज इसमें डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, attempt all questions, time 3 hours का है, मार्क्स हैं 80। फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी है और टेन ये 20 मार्क्स का है, 10 क्वेश्चन हमें, हमें इसमें से अटेम्प्ट करने हैं। Who convenes the meeting of princes, convenes का मतलब होता है आयोजित करना। किसने प्रिंसेस के मीटिंग को आयोजित किया था? फर्स्ट चैप्टर द इनवॉय में से ये आया हुआ है। Who is the envoy, who is the envoy and what is the purpose of his visit? संदेशवाहक कौन था और उसकी विजिट का पर्पस क्या था? दोनों क्वेश्चन जो समरी करवा रखे आपको उसमें कवर हो रहे हैं। Why are Duryodhana's warriors confused at the entrance of Krishna? जब भगवान कृष्णा ने प्रवेश किया तो जो दुर्योधन के वॉरियर्स थे, योद्धा थे, वो कंफ्यूज क्यों हो गए थे? ये भी अगर आपने उसमें पढ़ा हो तो, क्योंकि उनको कृष्णा ही कृष्णा नजर आ रहा था उसमें, जब वो देख, जहाँ जिधर भी देखे उसी तरफ, तो इसलिए वो कंफ्यूज हो गए थे। Why does Svidrigailov fear dismayed? ये पता नहीं, शायद कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है कि इसमें ये पूछ रखा है कि जो स्विडोविलोफ है वो क्यों डर रहा था और वो क्यों निराश था। ये जो चैप्टर है the swan song उसमें से लिया गया है और ये भी इसमें कवर हो रहा है कि लास्ट में वो ऐसा क्यों फील करता है, उसको अच्छा महसूस क्यों नहीं हो रहा था। नेक्स्ट है how long has Svidrigailov been an actor? Svidrigailov कितने लंबे समय से एक एक्टर था, ये भी बिल्कुल पढ़ा रखा है आपको कि कितने लंबे समय से था। एग्जैक्टली याद नहीं, आई थिंक 46 ये पता नहीं कितना है, आपको ध्यान होगा अगर आपने पढ़ा है तो। ये क्वेश्चन सारी वीडियो है 4th semester की, वोकैब की भी, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन की भी, अ, समरी की भी, बहुत अच्छे से पूरा सिलेबस अच्छे से प्रिपेयर करवाया हुआ है। 4th sem complete syllabus के नाम से प्लेलिस्ट है, उसको चेक करो, पढ़ो और अच्छे नंबर लो। उस प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is Herbert's attitude to Morris stories? Herbert का एटीट्यूड, दृष्टिकोण, प्रतिक्रिया कैसी है मॉरिस की स्टोरीज के प्रति? ये कौन सा चैप्टर है आपको पता है, the monkey's paw. What is Morris occupation? Morris का व्यवसाय क्या है, मॉरिस क्या काम करता है? ऑक्यूपेशन मीन्स होता है व्यवसाय। वाई इज मिसेस पोलैंड, गलत लिख दिया इन्होंने, रोलैंड आएगा। Why is Mrs Rowland frustrated? Mrs Rowland जो है वो फ्रस्ट्रेटेड क्यों रहती थी? क्योंकि उसका जो हस्बैंड है वो जित कमाता कुछ नहीं था और खर्च करता था, ड्रिंक करता था, इस वजह से।
ये नेक्स्ट चैप्टर है बिफोर ब्रेकफास्ट, उससे लिया गया है। Who is Helen? Helen कौन थी? सभी को पता है, जो मिस्टर था, मिस्टर रोलैंड, उसकी girlfriend. Why does Mrs Rowland to do to find her family? क्या करती है अपने परिवार का गुजारा चलाने के लिए मिसेस रोलैंड? क्या करती है? स्विंग, सिलाई का काम करती है। इनमें से कोई दस करने थे, काफ़ी सारे दे रखे हैं। Do any three, इनमें से हमें कोई तीन लिखने हैं। What is Krishna's purpose as an as an envoy? Krishna का पर्पज़ क्या था? जो दोनों पार्टीज थी, कौरवाज एंड पांडवाज, उनके बीच में पीस एस्टेब्लिश करना था और उनका जो अपना अपना जो ड्यू शेयर है, उचित हिस्सा है। शेयर का मतलब होता है हिस्सा जो कौरवों के हिस्से में आता है वो और पांडवों के हिस्से में आता है, उसको शांतिपूर्वक बिल्कुल पीसफुली उसको डिवाइड करना था। बस ये जो था ये पर्पस था। समरी में बिल्कुल इंक्लूडेड है ये। Explain the theme alienation and mental torment in the play. Swan song जो प्ले है उसमें एलिनेशन आया है। एलिनेशन होता है किसी चीज़ के प्रति, जैसे हम किसी जगह से या फिर किसी काम से अलग हो जाते हैं लेकिन उसी की याद में खोए रहते हैं, एलिनेशन होगा वो। मेंटल टूर्नामेंट, मानसिक टूर्नामेंट होती है पीड़ा। कैसी मानसिक पीड़ा होती है, इस प्ले को ध्यान में रखते हुए हमें वो बातें बतानी है कि स्विलोविडोव जो है वो कितना परेशान हो जाता है अपने एक्टिंग कैरियर को लेकर, कितना एलिनेटेड है वो, कितना ये सोचता है कि मैं क्या करूँ क्या नहीं, इस तरह से ज़्यादा अटैचमेंट है उसको और अब वो उस चीज़ से दूर जा रहा है, तो उसके बीच में जो फीलिंग आएगी उसको हम एलिनेशन कहेंगे। Why does Mrs Rowland shriek नहीं आएगा, श्रीक आएगा। श्रीक मीन्स होता है चिल्लाना, shout. At the end of the play Mrs Rowland एकदम से क्यों चिल्लाती है? वो देखती है कि हर जगह पे ब्लीडिंग हो रखी है, मिस्टर रोलैंड है वो नीचे गिर रखा होता है चेयर से और उसकी चीख निकल जाती है। What is the theme of the monkey's paw? Monkey's paw जो चैप्टर उसका थीम क्या है, बहुत अच्छी समरी क्वेश्चन आंसर इसके प्रिपेयर करवा रखे हैं बहुत बढ़िया तरीके से कि जो घटनाएँ हैं वो कुछ भी हो जाए वो घटके ही रहती हैं, इस तरह का इसका कुछ थीम है, बहुत बढ़िया तरीके से लिखवा रखा है। Comment on the Mrs Rowland's attitude towards her husband. Mrs Rowland का एटीट्यूड क्या है उसके हस्बैंड के प्रति, उसमें उसके बारे में बताएं। इसमें क्वेश्चन आपका जो फिफ्थ चैप्टर है उससे बहुत कम दिया गया है अब तक, तो उसमें से कुछ दिया ही नहीं हम नहीं गया अभी तक, तो फोर्थ चैप्टर में ही पूरा कवर करवा दिया इन्होंने पूरा paper. Explain with reference to the context एक्सप्लेन करना है इसको हमें। और poem ki explanation kaise likhe, सेम उसी तरीके से आप इनको एक्सप्लेन करना सीख सकते हैं। poem ki explanation वाली वीडियो अगर आपको एक्सप्लेन करना नहीं आता और अच्छे मार्क्स लेना चाहते हैं तो उसमें आप ज़रूर देखना। सिर्फ इसमें ये बताना है कि ये किसने कही थी ये लाइन और किसको कही थी, और बाकी poem की जगह हमें passage लिख देना है कि इस चैप्टर poem की बजाय हम ये लिख देंगे कि these lines कहाँ से ली गई हैं, उस उस चैप्टर से ली गई हैं, राइटर ये है, इस चैप्टर में ये कहना चाहता है, जो हमें वो चीज़ समरी से मिल जाएगी। फिर हम स्टार्टिंग में कंटेक्स्ट लिखते हैं, फिर एक्सप्लेनेशन और लास्ट में कमेंट। इस तरह से तीन बनाने के बाद अगर आपको ये चीज़ थोड़ी सी कम भी आती है तो आपके फोर मार्क्स कहीं नहीं जाने के। Cowherd, grass is indeed the thing for you, sir, having killed on innocent women and horses, bulls and wrestle, uh, wrestlers, you shamelessly want to speak with respectable people. Cowherd, गायों को चराने वाला, इसमें जो दुर्योधना है वो कहता है लॉर्ड कृष्णा को। तो ये लाइंस किसकी हैं? दुर्योधन की हैं। किसके लिए? वो डिसरिस्पेक्ट करने के लिए भगवान लॉर्ड कृष्णा को ये सारी बातें कहता है और ख़ुद को क्या मानता है कि we are respectable people. What I first went on this when, इस पे प्रिंटिंग मिस्टेक बहुत हो रखी है। When I first went on the stage in the first glow of passionate youth, जब मैं पहली बार अपने युवावस्था में बहुत पैशनेट था, जब मैं स्टेज पे गया, समझ गए होगे स्वान सॉन्ग जो है उसमें से है ये। पॉपुलर, पॉपुलर की स्पेलिंग गलत दे रखी है। Young, innocent, pure, radiant as a summer dawn, D A W N dawn. तो इस तरह से उसमें से दे रखा है। स्विलो विडो बताता है कि किस तरह से वो अपने एक्टिंग करियर में आया था और सभी उसके ऊपर कितने, अ, सभी अट्रैक्शन का सेंटर होता था वो, किस तरह की अपनी यादें वो सब शेयर कर रखी हैं इसमें। कोई एक लिखना है स्टूडेंट्स इन दोनों में से आपको कोई जो अच्छे से आता हो वो। चैप्टर को पहचानने में गलती मत करना। 4th semester आसान है और चा-, पाँच हैं टोटल चैप्टर्स, जिसमें से सिर्फ आपको 4 प्रिपेयर करने हैं, तो अच्छे मार्क्स लेने का बहुत अच्छा मौका है। Give synonymous of any 5 of the following. Synonym बताने हैं किन्हीं पांच के। रेज गुस्सा होता है, एंगर, कॉन्च शंख होता है, ऑयस्टर भी बोलते हैं जिसको, ऑनर, रिस्पेक्ट, रेडिएंट चमकीला, ब्राइट भी लिख सकते हो, genius, intelligent, shut, close, trifle, trifle होता है को जिसकी लेस इम्पोर्टेंट हो, जिसकी कोई ज़्यादा नॉन इम्पोर्टेंट भी लिख सकते हो आप इसको, या फिर ट्राइफल किसे कहेंगे कि जिसकी कोई वैल्यू ज़्यादा नहीं हो। एनवी, जेलिसी, यह सभी आपके करवाए हुए मिलेंगे। Transcribe any 7 out of the following words and mark stress. 7, कोई भी 7 आपको इसमें से ट्रांसक्राइब करने हैं और प्राइमरी स्ट्रेस आपको मार्क करना है। प्राइमरी स्ट्रेस लेबल पे होगा, जिस पे ज़्यादा स्ट्रेस दिया जाता है उसी पे फर्स्ट होगा। ये भी आपके सारे करवा रखे हैं। नेक्स्ट है, for blind candidates make sentences of any five phrases given below. Sentence बनाने हैं, ये नॉर्मल स्टूडेंट्स के लिए नहीं है। फिर मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। Translate from Hindi to English, English में ट्रांसलेट करना है। जीवन एक संघर्ष है, बताया था कि आप किस तरह से ट्रांसलेशन कर सकते हैं। ये एक दो दिन की प्रोसेस नहीं होती स्टूडेंट्स की आप दो दिन में सीख जाओगे कि कितने अच्छे से हम ट्रांस ट्रांसलेट कर सकें। एक लंबी प्रोसेस होती है, फिर भी आप जारी रखा करो प्रिपेयर करने के लिए। आप अच्छे से अपना जितना होता है, जितनी नॉलेज आपको है, उसको यूज़ करके अच्छी ट्रांसलेशन कर सकते हैं। ऐसी कोई बड़ी बात नहीं, ये भी आसान आया हुआ है। ये तो बहुत ज़बरदस्त पैराग्राफ दिया इन्होंने, translate from Hindi English to Hindi, और फिफ्टीन मार्क्स हैं और है क्या इसमें कुछ भी नहीं। ये आपने हिंदी में भी कभी passage पढ़ा होगा, मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। Literature is the mirror of life, साहित्य है वो जीवन का दर्पण है। मैनी टाइम्स, कई बार, literature is the mirror of contemporary society, जो साहित्य है वो दर्पण होता है समकालीन समाज का। समकालीन कौन सा होता है? जो इस, जो अब चल रहा है। कंटेम्प्रेरी का मतलब जो अब जैसे हमने लिटरेचर उठाया उन्नीस सौ नब्बे का, तो वो लिटरेचर उसी का, कंटेम्प्रेरी का मतलब उन्नीस सौ नब्बे की सोसाइटी है, उसका दर्पण होगा। It responds to the spirit of time and age, ये उस काल और समय की जो स्पिरिट होती है उसको, उसकी प्रतिक्रिया है कि लोग कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। Those who cultivate a good taste for reading literature, ऐसे लोग जो एक अच्छा टेस्ट होता है जिनका रीडिंग लिटरेचर में, साहित्य को पढ़ने में, learn to understand life better, वो सीख जाते हैं जीवन को बेहतर तरीके से समझना। It exercise a healthy influence, और ये डालता है एक बहुत ही अच्छा प्रभाव ऑन our mental makeup, हमारे दिमाग की जो धारणाएं बनती हैं उन पे, हमारे दिमाग में जो विचार बनते हैं उन पर। तो ये आया हुआ था आपका ट्रांसलेशन। नेक्स्ट है write an email to the editor of the Hindustan Times. My dear students, ये कुछ दिन पहले ही मैंने करवाया था letter to editor expressing your views on environment pollution. Environment pollution पर विचार व्यक्त करने के लिए मुझे पक्का विश्वास है कि आपने अगर जिस तरह से मैंने लिखवाया था उसको थोड़ा सा चेंज करके इन्वायरमेंट पोल्यूशन पे तो चार पांच लाइन क्या आप आठ दस लाइन लिख दो, लिख देते होगे आराम से। और फिर भी अगर आपने चार पांच लाइन और बीच वाले ले, जो लेटर की बॉडी होती है उसमें मिला के लिखी होंगी और वो सेम लिखा हो गया, आपके थर्टीन मार्क्स तक आ जाएंगे, बिल्कुल कहीं नहीं जाने के।
दोनों ही आसान आ रखे हैं। Write an email to your friend to spend summer vacation with you. Summer vacation friend को इनवाइट करना है समर वेकेशन के लिए। लेटर तो एक कब का वो करते हैं, इसको सिर्फ किस फॉर्मेट में हमें चेंज करना था, ईमेल वाले में। दोनों ही बेहद आसान आए हुए हैं। अगर आपने अच्छे से अटैम्प्ट किए होंगे तो थर्टीन मार्क्स तो बिल्कुल कहीं नहीं जानेंगे, और थोड़े बहुत इधर उधर भी किया है तो फिर भी टेन मार्क्स तो आराम से आ जाने चाहिए, अगर फॉर्मेट भी बहुत बढ़िया तरीके से लिखा है तो। और इंग्लिश तो इसी में से निकाल लेनी थी, एडिटर का नाम है, हिंदुस्तान टाइम्स है, सारी चीज़ें दे रखी हैं, इन्वायरमेंट, पॉल्यूशन सब कुछ दे रखा है। तो ये था स्टूडेंट्स सेमेस्टर फोर का question paper. वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो, और सभी अपने फ्रेंड सर्कल में अपने वीडियोस को शेयर किया करो और उनको भी बोलें कि चैनल को सब्सक्राइब करें अगर वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं तो।